प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा उद्घाटन किये गए विश्व का सबसे लंबा पुल बोगी बिल पुल का पुना एक बार इतिहास साक्षी बनेगा जब एनेफ रेलबे 29 अक्टूबर को बोगी बिल पुल पर हाफ मेराथन का आयोजन करेगी जिसमें विश्व क यतिंद्र कुमार एनी रेंज आईजी जितमोल डोले एनफ आर के पूर्व जेम अंशल गुपता डेब्रोगर के पुलिस अधिक्षक स्वेतांग मिश्रा डेब्रोगर नगर पालिका के अधिक्ष डॉक्टर साइकत पात्र एवं हाफ मेराथन डॉर कुरियोटर कैप्टन ड्राहुल सुदेश वाली उपस्ते थे मंत्री रामेश्वर तेली ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने स्वास्त भारत की कामना करते हुए फिट इंडिया कारेकरम की शुरुवात की है ये कारेकरम भी उसी कारेकरम को बढ़ावा देगा इस कारेकरम के बाद ब बोगी बिल ब्रीज अग जाते गुटे पिठी बेसी नी पाओ और तार करने यह हब मारा थांटू आमी ब्रीज अपर कोई बाकारने इताम तो लोगे अपने अपनों गौंपाई से मूल आवे जोख अभो एनेख रेल्वे उतरपुर्बांद चल रेल्वे यार मुट्ख बोगी बिल ब्रीज के ऊपर है जो एश्या का सबसे लंबा रेल कम रोड ब्रीज है और आज तक उस ब्रिज के ऊपर कभी भी हाफ मैर्थन नहीं हुआ है और ये एक एतिहासिक मोमेंट इस मैराथन से ना केवल Empowerment of Sports Persons and Development of North East का जो हमारा theme है वो हासिल होगा बलकि दिब्रुगड में जो इतनी सुन्दर एक मेरे इसाब से तो ये एक Iconic Monument है Bogie Bill Bridge उसको हम पूरे विश्व में उसको जो है वो promote करना चाहते है और highlight करना चाहते है और इस marathon में देश्व देश्व से लोग आने वाले हैं इस marathon में पूरी दुनिया के international top sports persons इसमें भाग जाएंगे 6 categories में ये race होगा 5 km जो कि एक fun race है उसमें male and female 10 km open race उसमें भी male and female और 21.1 km half marathon male and female इस marathon में हम साड़े 6 लाख रुपई के prizes देंगे plus medals होगे 21.1 km के जितने भी finishers होगे उन सब को एक finisher medal दिया जाएगा उसके अलावा सब को जितने भी participants होगे उन सब को एक merit certificate दिया जाएगा जो कि वो website से download कर सकते हैं इस marathon के लिए हमने एक special website बनाई है जिसका नाम है anyhm.com जो कि आप देख सकते हैं backdrop पे भी प्लस ब्रोशर्स पे भी आपको ब्रोशर्स भी दिये जाएंगे ब्रोशर्स के अंदर पूरी detail है